एमपी में नगरीय निकाय चुनाव में कांग्रेस ने महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। कांग्रेस अपने विधायकों या उनके परिजनों को महापौर का टिकट देकर अपकृत करने वाली है। इस पर कांग्रेस के विधायक काफी उत्साहित दिखाई दे रहे हैं, जिसको लेकर कांग्रेस ने आरक्षण के हिसाब से दावेदार चुन लिए हैं। वहीं अब भाजपा के लिए भी प्रत्याशियों को चुनने की बारी है, जिसमें कांग्रेस बाजी जीतती दिखाई दे रही है। इसी पर देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट। अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी प्रदेश कांग्रेस के लिए नगरीय निकाय चुनाव में चुनौतियां कम नहीं है। पार्टी नेता मानते हैं कि उनका मुकाबला भाजपा के प्रत्याशी से नहीं, उसके संगठन से है। इसीलिए महापौर पद के लिए सशक्त दावेदार की तलाश की जा रही है। इसी को ध्यान में रखकर कांग्रेस ने जीतने वाले विधायकों और उनके परिजनों पर भी दाव लगाने की ठानी है। इसी के साथ अन्य दावेदारों में कांग्रेस ने कई नामों पर फाइनल लिस्ट बना ली है, जो कि ये है। मुरैना नगर निगम से शारदा सोलंकी, राजेश कथुरिया और अमर सिंह मौर्य का नाम। ratlam नगर निगम से प्रभु राठौर, मयंक चाट और रामचंद्र धाकड़ का नाम। जबलपुर नगर निगम में शहर कांग्रेस अध्यक्ष जगत बहादुर सिंह अन्नू का नाम। उज्जैन नगर निगम में विधायक महेश परमार के नाम माना जा रहा है फाइनल। gwalior नगर निगम में विधायक डॉक्टर सतीश सिकरवार की पत्नी शोभा सिकरवार का नाम। भोपाल में प्रदेश महिला कांग्रेस अध्यक्ष विभा पटेल, संतोष कंसाना का नाम। इंदौर में संजय शुक्ला के लिए पार्टी डेढ़ साल पहले ही कर चुकी है घोषणा। कांग्रेस के इस नगरीय निकाय चुनाव के जिताऊ प्लान पर विधायक लक्ष्मण सिंह ने भी कहा है कि जो भी जीतने लायक हो उसे टिकट मिलना ही चाहिए। इस दौरान दावा किया है कि हमारी रणनीति के आधार पर भाजपा से आधी नगर निगम छीन लेंगे।
नहीं, देखिए, विधायक अगर कोई चुनाव जीत सकता है तो लड़ेगा, लड़वाना चाहिए। मेन बात यह है कि हमें कैसे जीत हासिल हो, और उसके लिए विधायक हो, सांसद हो, कोई हो, लड़वाना हो, लड़ना चाहिए और लड़ेंगे। और मैं समझता हूँ कि अभी ये सोलह की सोलह ये जो नगर निगम है इनके पास है, कम से कम आधे हम इनसे छीन लेंगे। आठ नगर निगम हम कम से कम छीनेंगे, मेरा ऐसा अनुमान है।
वहीं कांग्रेस की इस रणनीति पर भाजपा का कहना है कि हमारी पार्टी में एक प्रक्रिया है, उसी के आधार पर प्रत्याशी का चयन किया जाता है। हम भी क्राइटेरिया में फिट बैठने वाले प्रत्याशियों पर ही दाव लगाएंगे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में प्रत्याशी चयन की एक नियत प्रक्रिया है। प्रदेश कमेटी इसको फाइनल करेगी, नीचे से नाम आएंगे। क्या क्राइटेरिया है, क्या क्राइटेरिया नहीं है, इस विषय में अभी कुछ बोलना उचित नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का स्पष्ट मत है, चुनाव में वही उतरेगा जिसकी जनता में अच्छी पहुंच है, अच्छी छवि है, और उसके साथ ही जो भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति के अनुसार जनता की सेवा करना चाहता है, कल्याण करना चाहता है।
कांग्रेस का विधायकों को भी टिकट देने का फॉर्मूला और भाजपा की रणनीति आने वाले वक्त में क्या रंग लाएगी, ये मतगणना के बाद ही पता चलेगा। लेकिन इतने समय में यह तो साफ है कि कांग्रेस इस काम के लिए पूरा जोर लगा रही है। Bureau report, MP news, Bhopal.